शिमला ग्रामीण के विधायक विक्रमादित्य सिंह ने उनके चुनाव क्षेत्र में विकास कार्यों की धीमी रफ्तार पर रोष जताते हुए सरकार पर आरोप लगाया है कि वे विकास के मामले में विशेषकर कांग्रेस विधायकों के चुनाव क्षेत्रों के साथ भेदभाव कर रही है। उन्होंने कहा है कि पूर्व कांग्रेस सरकार के समय शुरू किए गए विकास कार्यों को पूरा करने में वर्तमान भाजपा सरकार को कोई रुचि नहीं है। यही वजह है कि उनके चुनाव क्षेत्र में पूरे हुए विकास कार्यों को जनता को समर्पित करने में दो सालों से अधिक का समय लग गया। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि आज मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जिन योजनाओं का उद्घाटन कर जनता को समर्पित कर रहे हैं, वे सब पूर्व कांग्रेस सरकार, विशेषकर पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की देन रही है। उन्होंने कहा कि 16 मील में डिग्री कॉलेज धामी, वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल ओखरू, रामपुरी व उगली के भवनों के निर्माण को पूर्व सरकार ने पूरा बजट उपलब्ध करवाकर रिकॉर्ड तोड़ समय में इन्हें पूरा किया। उन्होंने भाजपा के नेताओं को आगाह किया कि वे इन भवनों को अपनी उपलब्धि बताने की झूठी कोशिश न करें। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि जिन पाँच सड़कों का शिलान्यास मुख्यमंत्री ने रखा है, वे भी उनके विधायक प्राथमिकता व नाबार्ड से बनाई जा रही है, इसलिए इसमें भी प्रदेश सरकार का कोई योगदान नहीं है।
हिमाचल प्रदेश के विश्वसनीय ज्वेलर भूषण ज्वेलर्स सोलन।
आज मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी ने हमारे निर्वाचन क्षेत्र शिमला ग्रामीण में करीबन 1400 करोड़ रुपए के विकास कार्य, जिसमें 16 मील का डिग्री कॉलेज धामी का है, मिनी सेक्रेटेरिएट है, सुन्नी का बस स्टैंड है और कई नाबार्ड के माध्यम से फंडेड विधायक प्राथमिकताओं की सड़कों का शिलान्यास और उद्घाटन किया है। वहाँ का विधायक होने के नाते मैं मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करता हूँ, मगर साथ ही सरकार को ये याद दिलाना चाहूँगा कि इसमें से एक भी नया प्रोजेक्ट इस शासनकाल की, का, की, का योगदान नहीं है। ये सारे के सारे कार्य पूर्व सरकार द्वारा शुरू हुए, उसका बजट उस समय वीरभद्र शासनकाल में दिया गया और आज वो जा, वो जाकर पूरे हो रहे हैं। और ढाई साल जो है, करीबन एक साल पहले ये सारे उद्घाटन हो सकते थे, मगर इसका उद्घाटन नहीं करवाए गए। आज ये करवाए गए हैं, जनता को उसका फायदा मिल रहा है, उसके लिए मैं धन्यवाद करता हूं। मगर भविष्य में जो सरकार का, वर्तमान सरकार का ढाई साल रह गया है, उसमें और नए प्रोजेक्ट शिमला ग्रामीण के लिए देने के लिए उनका निवेदन करता हूं। और इसी तरीके से सरकार बिना द्वेष और बिना राजनीतिक द्वेष से शिमला ग्रामीण के लिए कार्य करे, हम सरकार का समर्थन करेंगे। मगर राजनीतिक दृष्टिकोण से जिस तरीके से इसका डिले किया गया वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। जय हिंद।